Hello friends, Roopam khana khazana में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिवाली आने वाली है और मिठाइयों के बिना दिवाली अधूरी है, तो इसलिए आज मैं आप सभी के लिए दिवाली स्पेशल बालूशाही मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना तो आसान है ही, पर मैं गारंटी देती हूँ इसका टेस्ट मार्केट की मिठाई से मैच ही नहीं हो पाएगा।
और आप सब जानते ही हैं कि दिवाली में मिठाइयाँ कितनी महँगी हो जाती है और क्वालिटी का भी कोई ध्यान नहीं रहता। तो आप बिल्कुल शुद्ध और सस्ती मिठाई आप घर में बना सकते हैं। बस इस वीडियो को आपको एंड तक देखना होगा। तो बिना किसी देरी के आज की शानदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पर दो कप के करीब मैदा ले रही हूँ। मैदा को हमें अच्छे से छान लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने छन्नी का यूज़ किया है, बिल्कुल रिफाइंड मैदे का यूज़ करना है।
अब इसी मैदे में मैं दो से तीन इंग्रेडिएंट्स और ऐड करूँगी और आप यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ half table spoon दो पिंच नमक और साथ ही साथ थोड़ा सा गर्म किया हुआ घी।
baking soda,
फ़िलहाल मैं अभी इसमें सिर्फ तीन चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। अगर बाद में हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें और भी घी ऐड कर सकते हैं। और अब हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। वैसे इससे पहले भी मैंने आप सभी के साथ मिठाइयों की रेसिपी ऑलरेडी शेयर करी हुई है। अगर आप देखना चाहते हैं तो एक बार मेरे चैनल पर विज़िट ज़रूर कीजिएगा।
जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है। यही इंडिकेशन है कि हमारी मिठाई एकदम खस्ता बनेगी। अब मैं इसमें पानी डालकर एक डो तैयार कर लूँगी।
डो को तैयार करते समय एक बात का ध्यान रखिएगा कि डो ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट। जैसे मैंने डो तैयार किया है सेम इस तरीके का डो होना चाहिए। तो अब डो को साइड रखते हैं और सेकंड स्टेप को देख लेते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी के करीब चीनी ली है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप पानी और अब हमें यहाँ पर एक तार वाली चाशनी तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। इसी टाइम पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो पिंच येलो फूड कलर। इसकी जगह आप रेड फूड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ दो से तीन इलायची। इलायची दाना डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस होगा और बढ़िया फ्लेवर भी आएगा।
तो ये देखिए चाशनी भी यहाँ पर तैयार है। अब हम अपने थर्ड स्टेप को देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। किसी भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं आप।
और जो हमने डो तैयार किया था उसमें से हम कुछ इस तरीके का पेड़ा लेंगे। इस पेड़े का साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। अब हमें इसे गोल करना है और इसके बीच में एक छेद करना है ताकि इसे बालूशाही की शेप मिल सके। हमें इसे प्रॉपरली गोल नहीं करना है, इसका इंडिकेशन है ये साइड से फटे रहने चाहिए। ये देखिए कुछ इस तरीके से, तभी ये ऊपर से खस्ता और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे। अब सेम यही प्रोसेस फॉलो करके सबको तैयार कर लेंगे और अब अपने लास्ट स्टेप को देखते हैं। तो यहाँ पर जो हमने ऑयल गर्म होने के लिए रखा था, फ्लेम बिल्कुल हम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई करना है, तभी ये अच्छे से पक पाएँगे। अब एक एक करके हम इसमें बालूशाही ऐड कर देंगे और इसे ऐसे ही लो फ्लेम पर पकने देंगे जब तक इनका कलर चेंज होकर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड जितने भी व्यूवर्स हैं जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तीन से चार मिनट बाद हम इसे टर्न करके दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे और ये देखिए एक तरफ से इसका कलर हल्का हल्का चेंज हो चुका है। बस इसे ऐसे ही अलटते पलटते फ्राई करते रहेंगे। तो चलिए मैं इसको फ्राई करने के बाद दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी एकदम खस्ता बालूशाही तैयार है। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ अलग से एक बर्तन में और जो पहले हमने चाशनी तैयार करके रखी थी वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से अब हमें इन्हें आपस में मिक्स कर लेना है ताकि जितनी भी बालूशाही है वो सब चाशनी के साथ मिक्स हो जाए। पर हमें इसे चाशनी में ज़्यादा देर के लिए डिप करके नहीं रखना है, अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट हो जाएंगी। तो बस इसे हमें चाशनी में डालना है और एक प्लेट में निकाल लेना है। तो चलिए अब डायरेक्टली मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। तो रेडी है आज की हमारी diwali special super easy and quick balushahi की रेसिपी। देखा आपने कितना इजी है इसे बनाना। मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहूँगी कि इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा क्योंकि अभी इसकी खुशबू इतनी बढ़िया आ रही है और मैं गारंटी दे सकती हूँ कि इसका टेस्ट मार्केट की मिठाई से भी सौ गुना बढ़िया होगा। मैंने इसे गार्निश किया है पिस्ता के साथ और ये दिखने में जितना लजीज लग रहा है, मैंने इसे ट्राई किया था, ये खाने में उससे भी कई गुना टेस्टी था। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जितना हो सके इस दिवाली अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी आपको ऐसी ऐसी मिठाई बनाकर खिला पाएँ। I hope मेरी आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आगे भी आप सभी के लिए ऐसी ही रेसिपीज़ लाती रहूँ। तो फिर मिलेंगे हम एक और ईजी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.